हाँ तो गाइस मैं आपको जल्दी से फटाफट से बतला देता हूँ कि अगर आपकी gallery में भी ये problem आ रही है, जब भी आप gallery को ओपन कर रहे हो और ओपन करते ही कुछ पॉपअप मैसेज आ रहा है और ये बतला रहा है कि not enough तो storage space स्पेस मांग रहा है और आपकी gallery open नहीं हो रही है, फ़ोटो भी ओपन नहीं हो रहे हैं, तो सिंपली आपको करना क्या है, आप जब भी इस पर ओके वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो ये पॉपअप मैसेज जो है वो हट जाएगा, लेकिन आपकी problem सोल्व नहीं होगी। जैसे कि मैं आपको इस पर क्लिक करके बतलाता हूँ ओके पर, जैसे हम ओके पर क्लिक करेंगे ये पॉपअप मैसेज हट गया और अब हम बैक आ जाएंगे। बैक आने के बाद फिर अगेन हम अगर gallery को ओपन करते हैं, मैं ओपन करता हूँ, ओपन करने के बाद ये देख सकते हैं आप फिर से ये पॉपअप मैसेज आ गया। हम माई फाइल पे क्लिक करेंगे, माई फाइल्स पे क्लिक करते ही आप मतलब फाइल मैनेजर में पहुँच जाओगे और वहाँ आप कंफ्यूज जाएंगे कि हम करें तो करें क्या। ये यहाँ पर आपको लॉन्ग फाइल वगैरह डिलीट करना होगी, लेकिन आप किस तरह से इतनी सारी मतलब फाइल में से किस तरह आप ढूंढोगे कि लॉन्ग फाइल कौन सी है, डुप्लीकेट फाइल कौन सी है और मतलब फालतू की फाइल जो है आपकी मेमोरी में वो कौन सी है, एसडी कार्ड में, इंटरनल कार्ड में कौन सी है, तो आप नहीं कर पाओगे। तो सिंपली आपको करना क्या होगा, आपको आ जाना है यहाँ से बाहर और बाहर आने के बाद आपको शटर डाउन करना है। ऊपर जो शटर है उसको हम डाउन कर देते हैं। डाउन जैसे आप डाउन करेंगे तो वहाँ पे भी आपको एक सिग्नल दिखाई देगा, यानी कि एक मैसेज दिखाई देगा, पॉप मैसेज। आप देख सकते हैं यहाँ पर, यहाँ पर लिखा होगा your dangerous low on space. अगर आपके मोबाइल में ये नहीं आता है तो मैं आगे आपको बतलाऊंगा कि किस तरह से ये लाया जाता है। तो जैसे ही आप यहाँ क्लिक करेंगे तो यहाँ पर फाइल में आ जाएंगे, आपके long file, unused file, duplicate file, ये सारी के फाइल फाइल यहाँ पे मिल जाएगी आपको। अगर आपके इसमें नहीं आता तो आप सिंपली आपको करना क्या होगा, आपको जाना है आपकी जो देख सकते हैं आप यहाँ पर फाइल हमारी वो मैसेज नहीं दिख रहा है लॉन्ग फाइल का, तो हम सिंपली करना क्या है, हमको जाना है माई फाइल में। तो हम माई फाइल को फाइल मैनेजर को ओपन कर लेंगे। फाइल मैनेजर को ओपन करने के बाद आपको तीन डॉट्स नज़र आएंगे ऊपर की तरफ राइट साइड में, तो सिंपली आपको वहाँ पर क्लिक करना है। तो मैं सिंपली क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपको दिख जाएगा क्लियर रिसेंट फाइल लिस्ट, तो सिंपली उस हमें उस पर भी क्लिक कर देना है। जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपको नीचे की तरफ दिखाई देगा एनालाइज स्टोर्स, तो सिंपली हमें एनालाइज स्टोर पे क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने वो फोल्डर ओपन हो जाएगा। ये देख सकते हैं आप, यहाँ डुप्लीकेट फाइल्स, लॉन्ग फाइल्स वगैरह सब यहाँ पर मिल चुकी है आपको। तो मैं आपको बतलाता हूँ आपको सिंपली अब करना क्या है। अब आपको इस जब आपके सामने ये इंटरफेस आ जाए तो आपको सिंपली करना क्या है, जैसे सबसे पहले तो आप देख लीजिए कि कितनी आपकी मेमोरी है, कितनी फ्री है, कितनी स्पेस मांग रही है। तो जैसे कि ये लॉन्ग फाइल है और ये अनयूज फाइल, जो फाइल आप यूज़ नहीं कर रहे हो का, काफ़ी टाइम सालों से, वो फाइल भी हम पर आ जाएगी। तो आपको सिंपल इस पर क्लिक करना है। देख सकते हैं ये फाइल है मेरी सालों पुरानी है, मैं यूज़ नहीं कर रहा हूँ, तो ये मुझे रिकमेंड कर रहा है कि आप इसको चाहो तो डिलीट कर सकते हो और आपका स्पेस बढ़ा सकते हो। तो जब भी आपको डिलीट करना है जो उस पर टिक मार्क कर देना है और उसको डिलीट कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी डुप्लीकेट फाइल्स, तो ये मैंने डिलीट कर चुका हूँ पहले, इसलिए ये ओपन नहीं हो रही है। आपके इसमें डुप्लीकेट फाइल हो तो आप यहाँ पे डिलीट कर देना। उसके बाद अनसीरियसली फाइल यहाँ पे भी आपको देखने को मिल जाएगी। तो हम जैसे इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करते ही आप देख सकते हैं ये फोल्डर यहाँ पे बन चुके हैं बहुत सारे और ये किसी काम के नहीं है हमारे, इन्होंने हमारी मेमोरी को घेर रखी है। तो उसकी स्पेस के लिए हमें क्या करना होगा, इसको जब ओपन करेंगे आप तो ये ओपन भी नहीं होंगे, तो आप पे टिक मार कर देना है, ऑल पे टिक मार कर देंगे और इसको ऊपर वाले ऊपर से डिलीट के ऑप्शन पे से इसको डिलीट कर देंगे। तो हम इसको डिलीट कर देंगे सिंपली, तो सारी की सारी ये फाइलें डिलीट हो जाएगी और हमारा अच्छा खासा स्पेस हमें मिल जाएगा। तो इसको आप डिलीट कर डिलीट करने के बाद सिंपली आपको आ जाना है बैक, और बैक आने के बाद अब आपको लॉन्ग फाइल को भी पे सिलेक्ट करना है, लॉन्ग फाइल पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ देख लेना है लॉन्ग वीडियो जितनी भी है आपकी जो काम की नहीं है, जो बिल्कुल भी काम की नहीं है, उसको यहाँ से डिलीट कर देना है। उसके बाद आपको सिंपली आ जाना है बैक, बाहर आ जाना है। आपका स्पेस अच्छा खासा बच चुका है, देख देख सकते हैं आप, अच्छा खासा gallery का स्पेस हो चुका है। अब हम अगेन gallery को ओपन करके देखेंगे कि हमारी problem सॉल्व हुई है या नहीं हुई है। तो हम gallery को ओपन करते हैं और अब देखते हैं, तो आप देख सकते हैं अब हमारा पॉपअप मैसेज नहीं आ रहा है, हमारी problem सॉल्व हो चुकी है। तो आई होप कि आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा।
Thanks for watching. हाँ गाइज़, अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और चैनल पे पहली बार आए हो आप तो चैनल को लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब ज़रूर करना, इसका कोई चार्ज नहीं लगता है, ये पता है आपको। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए आप अपना और अपने परिवार का ख्याल रखना। Bye bye.